आज की कहानी मेरे इस YouTube channel पे एक नई सीरीज की शुरुआत का पहला एपिसोड है। एक ऐसी सीरीज जिसके अंदर मैं आपको इंडिया के जितने भी Famous crime हैं उनको कम टाइम में समझाने की कोशिश करूंगा। तो आज का जो एपिसोड है वो पहला एपिसोड है Auto Shankar के बारे में। Auto Shankar आज़ाद हिंदुस्तान का पहला ऐसा बंदा था जो साउथ या बॉलीवुड की मूवीज़ की तरह एक विलन था। एक ऐसा विलन जो बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट करके एज अ पेंटर, उसके बाद एक ऑटो रिक्शा चलाने वाला और उसके बाद शराब माफिया और फिर उसके बाद एक डॉन बनने का जो सारा सफ़र था और उसके बाद कैसे वो पकड़ा गया और कैसे उसे फांसी हुई और उसने कैसे कैसे crime किए, लोगों को मार के वो जिंदा चुनवा दिया करता था। तो गाइस चलिए शुरू से शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो गाइज़ अगर आपको इस तरह का और भी कंटेंट पसंद है तो मेरे इस चैनल पे ऑलरेडी बहुत सारा कंटेंट है, आप वो enjoy कर सकते हैं और आने वाले टाइम में और भी ऐसा क्वालिटी कंटेंट आता रहेगा। तो guys without the delay let's start our video. तो गाइज़ मेरा नाम है shaan and welcome to the pills of curiosity. 1955 को Tamil Nadu के वेलूर में जन्म लेने वाला इस शख्स का असली नाम था Gowri Shankar, लेकिन बाद में crime के बाद और क्योंकि उसका crime उसके ऑटो से एसोसिएटेड था तो बाद में उसका नाम पड़ा था Auto Shankar. Auto Shankar को बचपन से ही मूवीज़ देखने का बहुत शौक था और उसे मूवीज़ में बहुत ही फैसिनेटिंगली हीरो से ज़्यादा विलन पसंद आते थे और उनके जैसा ही वो बनने की कोशिश करता था और एक्टिंग करता था। 19 साल की उम्र में Auto Shankar यानी Gowri Shankar Chennai आता है, यानी उस टाइम का Madras, काम करने के लिए। और उस टाइम वो पहले पेंटिंग में बहुत अच्छा था, वो दीवारों के पास पेंटिंग वगैरह का काम किया करता था और घरों के अंदर भी। कुछ टाइम के बाद उसने थोड़े पैसे जोड़कर काम करके एक ऑटो खरीदा और उसके बाद वो ऑटो चलाने लगा। और उसी टाइम कुछ ऐसा इवेंट हुआ जिसके बाद Auto Shankar का Auto Shankar बनने की कहानी शुरू हुई। तो उसी साल 1974 के एंड तक आते आते Tamil Nadu के अंदर शराब बैन हो गया था और उसके कुछ टाइम के बाद ताड़ी भी बैन हो गई थी जो कि लोकल शराब होती है। तो इसके बाद जो ब्लैक माफिया था जो चुपके शराब बेचा करता है, जैसे कि आज भी जिस स्टेट में शराब बैन हो वहाँ पे ब्लैक में शराब मिलती है डबल रेट पे, तो इस तरह का जो माफिया है वो एकदम एक्टिव हो गया था। तो Gowri Shankar जो कि पहले से ही बहुत ही शातिर दिमाग का था, उसको इसके अंदर अपॉर्चुनिटी दिखी और वो इस काम में घुस गया। वैसे भी Gowri Shankar उस टाइम ऑटो चलाता था और पुलिस की नज़र कार और बाइक्स पे ज़्यादा होती थी क्योंकि ऑटो सवारी के लिए यूज़ होता है तो पुलिस वाले जल्दी उस पर हाथ नहीं डालते थे और ज़्यादा शक भी नहीं करते थे और ऑटो छोटी जगह पे चला भी जाता था, इसीलिए ऑटो ज़्यादा अच्छा ऑप्शन था इस तस्करी के लिए।
धीरे धीरे कुछ टाइम के अंदर Gowri Shankar ने इस काम से बहुत पैसा कमाया। उसने एक से दो ऑटो लिया, दो से दस दस से बीस और धीरे धीरे पूरा शराब का माफिया बना दिया था और उसका एक पूरा गैंग बन चुका था। कुछ टाइम के बाद उसकी जान पहचान नेताओं से छोटे मोटे नेताओं से, पुलिस वालों से होने लगी। वो पुलिस वालों को हफ़्ता देता था, इसीलिए वो कभी भी पकड़ा नहीं जाता था। और इसी बीच उसने चोरी चकारी, एक्सटोर्शन, इस तरह के छोटे मोटे काम भी करने स्टार्ट कर दिए थे लेट सेवेंटीज तक। और अब वो सिर्फ़ एक नॉर्मल ऑटो वाला नहीं था, वो धीरे धीरे एक तरह का लैंडलॉर्ड बनता जा रहा था। उसने कुछ ज़मीनें खरीदी थी अपने उस लोकल एरिया में जहाँ वो रहता था, पेरियार नगर के पास। लेकिन इसी बीच 1981 के अंदर Tamil Nadu के अंदर गवर्नमेंट चेंज हो जाती है और जो नई गवर्नमेंट आती है, ये शराब के लगा हुआ बैन हटा देती है। तो इसके वजह से जो ये शराब की तस्करी का काम था, ये काम थोड़ा सा घाटे में जा रहा था और ये ज़्यादा फ़ायदे का सौदा नहीं रह गया था। लेकिन अब तक Auto Shankar इतना ज़्यादा स्टैब्लिश हो गया था कि उसे पता था कि उसे क्या करना है। दरअसल वो शुरू से ही रेड लाइट एरिया के अंदर ऑटो चलाता था और जो भी वहाँ पे सेक्स वर्कर्स थी, उनको एक जगह से दूसरी जगह ले जाता था और उसे वहाँ पे सारे एजेंट्स का नाम और उनका ठिकाना सब मालूम था। तो उसकी थोड़ी जान पहचान की वजह से अब उसने इस काम के अंदर अपना हाथ जमाना शुरू किया और धीरे धीरे वो प्रोस्टिट्यूशन के धंधे में भी काफ़ी आगे बढ़ गया और इसके अंदर भी उसका नाम सबसे ऊपर हो गया। ऑलरेडी उसकी जान पहचान ऊपर पावरफुल लोगों में थी, पुलिस में थी, नेताओं में थी। इवन कई बार तो वो अपने इस काम के लिए, शराब की तस्करी के लिए और प्रोस्टिट्यूट को इधर से उधर ले जाने के लिए खुद पुलिस वालों की गाड़ी का भी यूज़ करता था। इसीलिए वो एकदम अनटचेबल था। पेरियार नगर अब उसका एक कासल था, वहाँ पे उसके कई सारे ठिकाने थे, उसके कई सारे घर थे और वो तीन चार शादियाँ कर चुका था और वो जो भी विमेंस थी, चाहे उनसे शादी की हो या ना, वो उन सबको सिर्फ़ एक ऑब्जेक्ट की तरह यूज़ करता था, बहुत ही बुरी तरह। इसी बीच उसे अपने अड्डे पे एक लड़की मिलती है जिसका नाम होता है ललिता। उसे ललिता बहुत पसंद आती है और उससे वो शादी करता है और ये होती है उसकी छठी शादी। ऑलरेडी उसकी पाँच शादियाँ हो चुकी थी और उसमें से एक वाइफ मर भी चुकी थी, लेकिन इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता था इन चीज़ों से। वो अपनी वाइफ के साथ बहुत ही बुरी तरह बिहेव करता था, अपनी सारी वाइफ के साथ, उन्हें सेक्सुअल असॉल्ट करता था, फोर्स करता था और कई बार उनको सिगरेट से दागता था। और कुछ टाइम के बाद उसने ललिता के साथ भी ये सब करना शुरू किया था, लेकिन ललिता बाकी सब लड़कियों से अलग थी और काफ़ी वोकल थी। सितंबर 1987 को ललिता शंकर के ही एक गैंग मेंबर सुदलई के साथ भाग जाती है। इससे पहले Gowri Shankar को कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि कोई उसकी लाइफ में रहे या जाए, लेकिन पहली बार उसका ईगो हर्ट हुआ था क्योंकि ये उसकी वाइफ उसी के एक गैंग मेंबर के साथ भाग गई थी। तो उसने एक प्लान बनाया और पुलिस को बोल के उसने अपनी वाइफ को वापस बुलवाया। किसी तरह उसकी वाइफ और सुदलाई दोनों वापस आए, लेकिन उसने उस टाइम सुदलाई को छोड़ के अपनी वाइफ को अपने घर पे ले गया और वहाँ ले जाने के बाद उसने पहले उसको सेक्सुअली असॉल्ट किया, उसको बहुत ही टॉर्चर किया और उसके बाद उसे मार दिया।
ये उसका पहला Murder था। हालाँकि इससे पहले वो crime तो कर चुका था, लेकिन Murder नहीं किया था। ललिता उसका पहला शिकार थी और वो यही नहीं रुका था। उसकी मौत को एग्ज़ाम्पल बनाने के लिए ताकि कोई उसे धोखा ना दे, उसने एक एग्ज़ाम्पल सेट करने के लिए ललिता को मार के उसे दीवार में चुनवा दिया था। कुछ टाइम के बाद जब सुदलई को शक हुआ कि इसके पीछे Gowri Shankar का हाथ है तो वो उसके पास गया। तो उसने सुदलई को भी मारकर सेम इसी तरह दीवार में चुनवा दिया। और इसके बाद जब सुदलई का फ्रेंड रवि Gowri Shankar के पास जाता है, वो उसके बारे में पूछता है तो पहले तो Gowri Shankar कुछ नहीं बताता, लेकिन उसके बाद जब वो शंकर को बार बार प्रवोक करता है और वो बोलता है कि मुझे पता है इसके पीछे तुम्हारा ही हाथ है तो वो रवि के साथ भी सेम चीज़ करता है। उसका crime यहाँ पे रुका नहीं था। उसने अपने दूसरे कुछ गैंग मेंबर्स को लोगों के सामने पीट पीट के मार दिया था। उसने कई सारे लोगों को मार के समुंदर में फेंक दिया था और दर्जनों लड़कियाँ जो उसके लिए काम किया करती थी, उनका कभी पता नहीं चला कि वो कहाँ गई। क्योंकि उसके पीछे बहुत पावरफुल लोगों का हाथ था और किसी की हिम्मत नहीं होती थी वो जाके इसके बारे में कंप्लेंट करे, क्योंकि पुलिस कंप्लेंट लिखती भी नहीं थी। और अगर गलती से Auto Shankar को पता चल जाए कि किसी ने कंप्लेंट करवाई है तो वो अगला सूरज नहीं देख पाता था। लेकिन कुछ लोग थे जो इसके बाद भी Gowri Shankar को सजा दिलवाना चाहते थे और वो पीछे नहीं हटते थे। दिसंबर 1987 में उस टाइम के Tamil Nadu के सीएम एमजी रामचंद्रन की मौत हो जाती है और इसके बाद Tamil Nadu के अंदर काफ़ी पॉलिटिकल हैवक हो जाता है और तब वहाँ पे किसी स्टेबल गवर्नमेंट ना होने की वजह से राष्ट्रपति शासन लग जाता है। और उस टाइम Tamil Nadu की ज़िम्मेदारी होती है उस टाइम के governor mister P C Alexander के ऊपर। 98 के टाइम पे भी नौ लड़कियाँ अचानक गायब हो जाती है। जब पीसी अलेक्जेंडर को इसके बारे में पता चलता है तो वो एक एसआईटी की कमेटी बिठा के उन सारी लड़कियों को ढूँढने के लिए टीम भेजते हैं। इसी बीच गवर्नर के पास न्यूज़ आती है कि इन सब के पीछे Auto Shankar का नाम हो सकता है और साथ में उसने जो रिसेंटली कुछ लोगों को मारा था, जिसमें से एक शख्स का नाम था संपत, उसकी बीवी गवर्नर के पास पहुँच के गुहार लगाती है, जो कि कई सालों से इंसाफ का इंतज़ार कर रही थी। तो अब पूरे स्टेट का सीधा सीधा टारगेट होता है Gowri Shankar. और एसआईटी फाइनली 7 जुलाई 1988 को Gowri Shankar को अरेस्ट कर लेती है। हालाँकि अभी भी Gowri Shankar का आखिरी crime होना बाकी था। जब वो जेल में बंद था तो जेल में भी उसको पूरी अय्याशी के साथ रखा गया था। उसके बाद वो इवन जेल तोड़ के भाग जाता है अपने कुछ साथी के साथ, लेकिन इससे ज़्यादा और कुछ गड़बड़ होती दस दिन के अंदर ही उसे दोबारा पकड़ लिया जाता है और वो अपने सारे गुनाह कबूल कर लेता है। जब उससे पूछा जाता है उन नौ लड़कियों के बारे में तो वो ये भी एक्सेप्ट करता है कि मैंने तीन लोगों को अपने घर पे चुनवा दिया था और उसके अलावा ये नौ लड़कियाँ मेरे लिए काम करती थी जो इसने पॉलिटिशियंस के पास भेजी थी और उसके बाद उन्हें मरवा दिया था।
पुलिस की पूछताछ के बीच में वो बताता है कि उसको ये सारा इन्फ्लुएंस हुआ था मूवीज़ से। वो मूवीज़ में विलेन को देख के बहुत ही मोटिवेट होता था और वही सब करना चाहता था जो कि एक बड़ा डॉन या एक खूंखार विलन करता है फ़िल्मों में। हाई कोर्ट इसे फांसी की सजा देती है, जिसके लिए वो बार बार अर्जी लगाता है, पहले सुप्रीम कोर्ट में, फिर राष्ट्रपति के पास। दोनों जगह पे उसकी अर्जी रिजेक्ट हो जाती है, उसकी मर्सी पिटीशन, और उसे फाइनली 27 अप्रैल उन्नीस को फांसी दे दी जाती है। लेकिन अपने पीछे वो एक डायरी छोड़ के जाता है, जिसके अंदर बहुत सारे नेताओं का नाम होता है, बहुत बड़े बड़े पावरफुल मिनिस्टर्स, बिजनेसमैन और पुलिस के बड़े लोगों का। लेकिन उन सब में से किसी का भी नाम आगे नहीं जाता, उन सब के नाम मिटा दिए जाते हैं। और फाइनली सिर्फ़ कुछ पुलिस वालों को सस्पेंड किया जाता है। और हमेशा की तरह उस टाइम पे भी पावर और पैसे ने सिस्टम को करप्ट कर दिया था और किसी बड़े आदमी को कुछ नहीं हुआ। इवन उसके अंदर सिर्फ़ Auto Shankar इन्वॉल्व नहीं था। अगर और बाकी लोगों का, बाकी लोगों की शय Auto Shankar के पास नहीं होती तो वो ये सब नहीं कर सकता था। ये एक स्टेट का पाला हुआ सांप था और लास्ट में जिन लोगों ने उसे शय दी थी, उनके साथ कुछ भी नहीं हुआ। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो और इस सीरीज़ के अंदर मैं और भी ऐसे Famous crime के किस्से लाता रहूँगा। तो guys subscribe to this channel for more such content. तो गाइस मेरा नाम है shaan and you were watching Pills of Curiosity. Signing off.